Hello friends, welcome to Sarthi little garden. और कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, आज का वीडियो है डॉग फ्लावर यानी एंट्रीहीनियम के शेड के ऊपर। तो दोस्तों बहुत सारे फ्लावरिंग इन प्लांट्स ने मेरे इस विंटर गार्डन में की, तो अब इनके काफ़ी सारे शीड बन गए हैं। और खुशी की बात यह है कि बहुत ही ज़्यादा मल्टी कलर में इनके शीड्स मुझे इस बार मिले हैं। तो देखिए कितने सारे कलर गार्डन में लगे हुए हैं। ये देखिए, ये वाइट कलर है और ऑफ वाइट कलर जिसमें येलो का टिंट बिल्कुल भी नहीं है, और ये इस तरह से ऑरेंज टिंट लिए हुए येलो कलर। और ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत डार्क रेड और ये पीच कलर है जिसमें बीच में येलो टिंट है। और ये देखिए, ये पिंक कलर, ये मजेंटा कलर और काफ़ी सारे कलर इस बार निकले हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि इसके शीड किस तरीके से होते हैं और ढेरों शीड होते हैं। एक बार आप इसे अपने गार्डन में ले आइए और सालों साल ये आपके गार्डन में बने रहते हैं। तो ये देखिए, ये फूल सूखने के बाद कुछ इस तरीके से इनके नीचे ही ये देखिए ये पॉड बनते हैं और इस एक एक पॉड के अंदर ढेरों शेड होते हैं। दोस्तों ये देखिए, मैं इससे अगर इससे मुझे शीड लेना है तो समय से पहले मैं इसे इस तरह से कट कर लेती हूँ और सुखाने के लिए एक अलग पॉलीथीन में बांध लेती हूँ, क्योंकि दोस्तों ये सूखने के बाद इनके पॉड खुल के शीट गिर जाने का ख़तरा होता है, इसीलिए मैं इन्हें तोड़कर बाद में सुखा लेती हूँ। तो ये देखिए, इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ जो मैंने कुछ पहले तोड़े हुए थे। तो ये पूरी स्टॉक मैं इस तरह से तोड़ लेती हूँ और आप भी इसे ऐसा ही कुछ कीजिए इन्हें सेव करने के लिए। तो एक पॉड ये मैंने अलग से तोड़ के रखा हुआ है, इसमें दिखाती हूँ। देखिए कितने ढेर सारे शीड तोड़ते ही निकल जाएंगे। ये देखा आपने, ये देखिए, ये देखिए कितने सारे ढेरों शीड है, बिल्कुल पिटूनिया के जैसे छोटे-छोटे, जिस तरह से रेड पॉपी के भी होते हैं और लाक्सपर के भी ऐसे ही होते हैं, बहुत छोटे-छोटे से शीड हैं। ये देखिए, और ढेरों शीड हैं, बहुत सारे शीड हैं, बहुत सारे शीड। तो ये देखिए, तो आप अपने फ्रेंड्स को भी इन शीट्स को ज़रूर बांटिए और अच्छा लगा होगा आपको वीडियो, होप करती हूँ। तो आप भी अपने इन शीट्स को इसी तरीके से सेव करिए और सालों साल इनसे अपने गार्डन में इनसे अपनी बगिया को हरा भरा और फूलों से भरा हुआ पाइए। तो तब तक के लिए फ्रेंड्स अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय।